श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। आज है शनिवार का दिन और आज है पूर्णिमा की तिथि, और ये पूर्णिमा बहुत बड़ी पूर्णिमा है, सबसे ज़्यादा खास पूर्णिमा है, विशेषकर महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए। आज है शरद पूर्णिमा और इसी शरद पूर्णिमा की दिव्य रात्रि में जब आज चंद्रमा की दिव्य रोशनी में अमृत की वर्षा होगी, तब आपको एक आसान सा उपाय करना है। मात्र चार haldi के स्वास्तिक बनाना है और एक दीपक का ये उपाय आपके घर में महालक्ष्मी का आगमन कराएगा। बहुत ही प्यारा सा उपाय होने वाला है जो कि आपको आज की रात्रि में करना है। देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आपकी निरोगी काया हो, मन शुद्ध हो, शरीर के सारे अंधकार दूर हो जाएं, जीवन के अंधकार दूर हो जाएं, तो इसीलिए शरद पूर्णिमा पर बहुत ही खास आपको उपाय करना है। देखिए, शरद पूर्णिमा से ही ठंड का जो सीज़न है वो भी शुरू हो जाता है। देखिए, शरद पूर्णिमा का इतना महत्व क्यों है? देखिए, कहते हैं कि जब समुद्र मंथन हुआ था, जब महालक्ष्मी समुद्र मंथन के दौरान प्रकट हुई थी, तो वो जो दिन था वो था शरद पूर्णिमा का, और इसीलिए शरद पूर्णिमा को महालक्ष्मी का अवतरण दिवस भी कहा जाता है। और इसीलिए और कहते हैं कि आज शरद पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी धरती पर विचरण करती हैं, और महालक्ष्मी के निमित्त अगर आप कोई भी उपाय करते हैं तो महालक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, और महालक्ष्मी प्रसन्न होती हैं तो आप अष्टलक्ष्मियों की प्राप्ति आपको होती है। सौभाग्य लक्ष्मी, ऐश्वर्य लक्ष्मी, कीर्ति लक्ष्मी, वैभव लक्ष्मी, सभी लक्ष्मियों की प्राप्ति आपको होती है। तो इसीलिए आपको ये सुंदर सा उपाय करना है। आज शरद पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहण भी है, और ये चंद्र ग्रहण सैंतीस साल बाद ऐसा दुर्लभ योग संयोग बना है कि चंद्र ग्रहण और शरद पूर्णिमा, देखो इस बार अधिक मास भी था और ऐसा योग जो है सैंतीस साल बाद बना हुआ है। देखिए, आज जो है आपको रात्रि में चार स्वास्तिक का एक विशेष उपाय करना है। ये उपाय आपको करना है रात्रि में। देखो, रात्रि में कब करोगे? देखिए, चंद्र ग्रहण के समय आप कोई भी उपाय नहीं कर पाओगे। देखो, चंद्र, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि चंद्र ग्रहण कब से शुरू हो रहा है और कब तक रहने वाला है। देखिए, आज जो चंद्र ग्रहण है वो रात में एक बजकर छः मिनट से शुरू होगा और देर रात तक, यानी कि रात में ही दो बजकर बाईस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। अवधि जो रहेगी वो एक घंटे और सोलह मिनट की रहेगी। लेकिन देखो, चंद्र ग्रहण का जो प्रभाव रहता है वो नौ घंटे पूर्व से शुरू हो जाता है, तो यानी कि सूतक काल जो है वो नौ घंटे पूर्व से शुरू हो जाएगा, यानी कि दोपहर में चार बजकर पाँच मिनट के बाद सूतक काल प्रारंभ हो जाएगा, जो कि चंद्र ग्रहण के समाप्त होने पर समाप्त होगा। चंद्र ग्रहण समाप्त होगा दो बजकर बाईस मिनट पर। अब देखो, यहाँ पर एक चीज़ सवाल आता है कि ये जो चार स्वास्तिक वाला जो उपाय है ये आपको कब करना है। समझो, देखो आज आप चार बजे के बाद तो कोई भी उपाय नहीं कर सकते हैं, कोई भी दिव्य उपाय। देखो शरद पूर्णिमा की इतनी अद्भुत रात है और इस रात में ही चंद्र ग्रहण लग चुका है। तो देखो ये जो उपाय है आपको रात में ढाई बजे करना है, यानी कि दो बजकर बाईस मिनट। देखो पाँच दस मिनट चंद्र ग्रहण का जो समय है ऊपर नीचे होता है, तो आप समझ लेना कि आपको ढाई बजे के बाद ये उपाय आपको करना है। ढाई बजे भी आप ये उपाय कर सकते हैं। देखो रात्रि का महत्व पूर्णिमा पर होता है और देखो वैसे तो अगर चंद्र ग्रहण नहीं होता तो जो भी समय आता रात में नौ से बारह के बीच का समय होता है, बारह से एक बजे का जो समय होता है, उस समय हमें ये उपाय करना चाहिए। हर साल ये उपाय आपको करना चाहिए और इस साल जो है ये आपको रात में ढाई बजे के बाद करना है। देखो ये उपाय बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। ये उपाय पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय माता दी, जय महालक्ष्मी सभी को लिखना है। जो भी महालक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहता है, अष्टलक्ष्मियों की सिद्धि प्राप्त करना चाहता है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए ये जो उपाय आप करोगे उसके पहले आपको क्या करना है, चंद्र ग्रहण समाप्त हो जाने के बाद आपको एक कटोरी लेना है, उसके अंदर जल भरना है, उसके अंदर दो तुलसी जी के पत्ते डालना है, ठीक है, और उस जल से, उस जल का छिड़काव स्वयं पर करना है। देखो अगर आप स्नान नहीं कर पाते हो तो आप इस प्रकार से थोड़ा सा जल का छिड़काव करें और उसके बाद ये उपाय आप कर सकते हो। आगे आपको बात समझ में, अगर तुलसी दल नहीं है, तुलसी दल पहले से तोड़ कर के नहीं रखे थे, तो आप तुलसी जी की मिट्टी भी इसके अंदर डाल करके खुद के ऊपर इसका छिड़काव करना और उसके बाद ही ये उपाय करना। आगे इतनी बात समझ में, देखो किस प्रकार से उपाय करना है समझना। एक स्टील की कटोरी लेना है, एक स्टील का पात्र लेना, ठीक है, स्टील का भी ले सकते हो, चांदी का हो तो चांदी का भी ले सकते हो, ठीक है। अगर स्टील का पात्र है तो उस स्टील की कटोरी के अंदर आपको एक चांदी का सिक्का डाल देना है। जो पूजन का सिक्का आपके पास है ना, वो ही चांदी का सिक्का आपको डाल देना है। पूजन का सिक्का नहीं है तो आप ऐसा करना कि जो चांदी का, चांदी की अंगूठी है, चांदी की अंगूठी भी आप उपयोग में ले सकते हैं। चांदी की अंगूठी भी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप एक स्टील की कटोरी लेना, उसके अंदर एक चुटकी haldi आपको डाल देनी है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा कच्चा दूध, थोड़ा सा कच्चा दूध उस कच्चे दूध के अंदर, जैसे कि थोड़ा समझना, एक कटोरी लेना, उसके अंदर थोड़ा सा शुद्ध जल डालना, एक चम्मच कच्चा दूध डालना, ठीक है। शुद्ध जल थोड़ा सा बिल्कुल, क्योंकि haldi को गीला करना है इतना ही लेना है, मतलब बूंद डाल देना भले थोड़ी सी, ठीक है। साथ में थोड़ा सा इत्र, इत्र जो है महालक्ष्मी को बहुत प्रसन्न करता है। गुलाब जल हो तो गुलाब जल डाल दीजिए, इत्र हो तो शुद्ध इत्र डाल दीजिए, ठीक है। अब इस कटोरी को आपको चंद्रमा की रोशनी के सामने रखना है। चंद्रमा की रोशनी यानी कि आप ढाई बजे के बाद आप ये उपाय करेंगे तो ढाई बजे के बाद इस कटोरी को चंद्रमा की रोशनी में आपको रखना है।
ठीक है। थोड़ी देर पाँच दस मिनट आप चंद्रमा की रोशनी में इसे रखे रहने दें। चंद्रमा की रोशनी उसके अंदर आपने जो जल तैयार करा है उसके अंदर पड़नी चाहिए, ठीक है। वहीं पर ओम महालक्ष्मी नमः का जाप कर सकते हैं, ओम श्रीम नमः का जाप कर सकते हैं। आपके जीवन की, आपके मन की शुद्धता होनी चाहिए। देखो, जैसे आप चंद्रमा की रोशनी में आज के दिन जाते हो ना, तो आज तो अमृत झरता है, तो अमृत ऐसा झरता है कि शरीर, आपके शरीर की काया को निरोगी कर देता है। इसीलिए आपको आज के दिन चंद्रदेव का दर्शन करना चाहिए। और चंद्रदेव की रोशनी जैसी आपके शरीर पर पड़ती है ना, तो आपको मन ही मन में ऐसा लगेगा कि मेरे अंदर के जो रोग हैं वो सारे दूर हो रहे हैं। ऐसी दिव्य रोशनी में आप खड़े हो। देखो, अब आपको क्या करना है, जो haldi ली थी आपने, आप आपके घर में आना, आपके घर के मंदिर में आना, इस कटोरी को उठाना और इस कटोरी का जो कच्चा दूध है, इत्र जो भी आपने डाला है या आपने थोड़ा सा जल डाला है, गुलाब जल डाला है, ये आपको haldi के अंदर मिला देना है। आ गई इतनी बात समझ में? अब आपको क्या करना है, एक लंबी बाती का दीपक तैयार करना है। देखो, आपको माटी का दीपक लेना है, लंबी बाती होनी चाहिए। अब देखो, एक चीज़ और समझना है कि जब आप ये उपाय करोगे तो आपके घर का मुख्य द्वार खुला होना चाहिए। देखो, अब रात्रि में आप सोचोगे कि ढाई बजे कैसे मुख्य द्वार हम खुला रखें। देखो, आज की रात्रि बहुत शुभ होती है। अगर मुख्य द्वार खुला नहीं रख सकते तो कम से कम गैलरी अगर आपके यहाँ पर है, घर पे कहीं का भी एक गेट खुला होना चाहिए ताकि दिव्य शक्ति आपके घर में प्रवेश करे। हो सके तो मुख्य द्वार को ही आपको खोलना चाहिए। देखो, करना क्या है, एक दीपक तैयार करना है जिसके अंदर लंबी बाती आपको लेना है। लंबी बाती हो सके तो मोली की लाल रंग की बाती लेना, इस दीपक के अंदर घी डालना और इस दीपक के अंदर एक चुटकी haldi डालना, घी को पीला कर लेना और इसी के अंदर एक हरी इलायची आपको डालना है। और ये जो दीपक आप प्रज्वलित करोगे वो आप आपके घर में महालक्ष्मी की फ़ोटो के सामने, दो कला चित्र है ना आपके यहाँ पर या प्रतिमा है, तो उनके सामने आपको ये प्रज्वलित करना है। आ गई आपको बात समझ में? अब देखो, haldi है आपके पास जिसके अंदर आपने ये जल मिला दिया। अब आपको आपके सीधे हाथ की चीठी उंगली के पास वाली जो उंगली है जिसे अनामिका उंगली कहते हैं, देखो ये स्वास्तिक जो है आपको अनामिका उंगली से बनाना है। देखो अब आपको क्या करना है, महालक्ष्मी का अगर स्तोत्र आता है, अष्टलक्ष्मी का अगर स्तोत्र आता है, ओम महालक्ष्मी नमः का जाप कर सकते हो, ओम श्रीम नमः का जाप कर सकते हो, जो भी मंत्र आते हैं आप उनका जाप कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, अगर कुछ भी नहीं आता तो ओम श्रीम नमः का जाप करना ग्यारह बार। अब आपको पहला जो स्वास्तिक है आपको आपके घर के मंदिर में बनाना है। दूसरा जो स्वास्तिक है वो आपको आपके घर के मुख्य द्वार के बाहर की साइड, ऊपर की साइड, ऊपर की साइड आपको बनाना है दूसरा स्वास्तिक। पहला स्वास्तिक मंदिर में, दूसरा स्वास्तिक आपके घर के मुख्य द्वार पर। आज के दिन महालक्ष्मी की शक्ति घर में पधारती है, महालक्ष्मी घर में आगमन होता है, इसीलिए आपको मुख्य द्वार पर आज के दिन haldi ka swastik तो आपको बनाना ही बनाना है। और तीसरा जो स्वास्तिक है, आप आपके घर के जो मटका है, जहाँ पर रसोई घर है आपका, वहाँ पर भी आप बना सकते हैं या मटके के स्थान के वहाँ पर भी आप बना सकते हैं तीसरा स्वास्तिक। और जो अंतिम चौथा स्वास्तिक है वो धन रखने वाले स्थान पर आपको बनाना है। आगे आपको बात समझ में, चार स्वास्तिक का निर्माण आपको करना है haldi से, ठीक है।
अब आपको क्या करना है, जो आपने दीपक लगाया है, जिस दीपक के अंदर हरी इलायची डाली है, देखो हरी इलायची महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए होती है। हरी इलायची, जैसे ही दीपक में हरी इलायची आप डालते हैं ना, तो महालक्ष्मी की दैविक शक्ति खिंची हुई चली आती है। आपको क्या करना है, जितने भी स्वास्तिक हैं उन सभी स्वास्तिक की आपको आरती उतारना है। आ गई आपको बात समझ में? जो भी स्वास्तिक आपने बनाए हैं, आपको क्या करना है, आप आपके घर के मंदिर में जो दीपक जल रहा है उसको उठाना, उसके बाद जो जितने भी आपने स्वास्तिक बनाए हैं सब स्वास्तिक के ऊपर आपको ये दीपक की रोशनी डालना है। बस इतना सा उपाय करना है। अंत में ये जो दीपक है आप घर के मुख्य द्वार के वहाँ पर भी रख सकते हो, बाहर की साइड मुख करके, या आपके घर में तुलसी जी है वहाँ पर भी ये दीपक रख सकते हो, दूर रखना थोड़ा, या तो आप आपके घर में जो माता लक्ष्मी की जो फोटो है उनके सामने भी ये दीपक रख सकते हो। ये उपाय केवल और केवल पूर्णिमा की रात्रि में किया जाता है, तो आपको भी ये उपाय ज़रूर करना है। बहुत ही प्यारा सा उपाय था। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो एक बार कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।